नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से वेलकम है मेरे चैनल में। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे यूके ट्रिपल एस सी ने, यानी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने एक दो नए विज्ञापन निकाले हैं। कुल मिला के लगभग पचास पदों पे नई विज्ञापन हैं। इन विज्ञापनों को हम देखेंगे, इस पे योग्यता को देखेंगे और किन किन पदों के लिए ये भर्ती। तो इस विज्ञापन को हम देखेंगे तो देख सकते हैं आप यहाँ पे लिखा है कि Uksssc ने समूह गो के लिए अपने कुछ पदों के लिए विज्ञापन निकाले। इसमें लिखा गया है कि समूह गो की सीधी भर्ती के माध्यम से प्रशिक्षण एवं सेवायोजन निदेशालय, यानी जो सेवायोजन निदेशालय है वहाँ पे भर्तियाँ निकली हैं के अंतर्गत सहायक भंडारी के जो रिक्त पद हैं उनके लिए विज्ञापन निकला है। देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन कब से किया जा सकता है, तो 28 मार्च से ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है और 17 अप्रैल 2024 तक ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि होती है। इसमें कुल मिला के जो है 25, 25 पदों के लिए विज्ञापन है और ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है ऑफिशियल वेबसाइट से। कैसे करना है, सबसे पहले पदों को देखते हैं किस कैटेगरी के लिए कितने पद हैं। सहायक भंडार अधिकारी, ये इसका जो है इस पद का नाम है। एससी के लिए पाँच पद हैं, एसटी के लिए एक पद है, ओबीसी के लिए तीन है, ईडब्ल्यूएस के लिए दो है, जनरल के लिए चौदह पद हैं। कुल मिला के पच्चीस पद हो गए। इसके लिए जो ये योग्यता रखी गई है, इसके लिए इंटरमीडिएट होना चाहिए, यानी माध्यमिक शिक्षा परिषद से इंटरमीडिएट परीक्षा पास होनी चाहिए। और एक और दूसरा जो व्यावसायिक प्रशिक्षण के कोर्स होते हैं उनमें राष्ट्रीय परिषद से किसी इंजीनियरिंग व्यवसाय में प्रमाण पत्र आवश्यक है, यानी ये ज़रूरी है, बिना इसके आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपके पास ये नहीं है तो इसके लिए आप एलिजिबल नहीं है। आयु सीमा क्या है, 18 से लेकर 42 वर्ष इसके लिए एज रखी गई है और ये लेवल फोर की जॉब होती है। इसके बाद और अग, एक और योग्यता है, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इस, अगर आपके पास ये वाली है कौन सी, किसी इंजीनियरिंग व्यवसाय में राष्ट्रीय शिक्षुता प्रमाण पत्र प्राप्त किया जाना आवश्यक है और हिंदी और अंग्रेजी का कार्यकारी ज्ञान होना आवश्यक है, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये इसके लिए जो हंड्रेड मार्क्स की परीक्षा होगी, ऑब्जेक्टिव टाइप की परीक्षा होगी, जिसमें शैक्षिक अर्हता से संबंधित जो है प्रश्न होंगे। ठीक है, सिलेबस नीचे देखेंगे हम लोग कि क्या सिलेबस है। आयु मैंने आपको बता दी है कि आयु कितनी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके लिए कैसे फ़ी कितनी है, यानी शुल्क कितना आपको देना है। तो ये जो जनरल शुल्क रहता है जनरल और ओबीसी के लिए three hundred rupees S C S T E W S के लिए वन फिफ्टी रुपीज़, दिव्यांग के लिए वन फिफ्टी रुपीज़ और अनाथ बच्चों के लिए कोई भी फीस जो है दे नहीं होगी, उनके लिए निःशुल्क ये रहेगा। अब बात करते हैं कि सिलेबस इसका, तो सिलेबस में मोटा माटी दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे दे रखा है राष्ट्रीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में, यानी जो राष्ट्रीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, उसमें जो सहायक भंडारी के पद हैं उनके लिए जो ये पाठ्यक्रम है। क्या पाठ्यक्रम है? सहायक भंडारी कार्य एवं दायित्व, स्टोर प्रबंधन, इन्वेंट्री, ये सब यूनिट वाइज दे रखी हैं। कंप्यूटर का जो है इसमें कंप्यूटर का नॉलेज भी पूछा जाएगा और यही इसमें दे रखा है। यही इसमें हंड्रेड मार्क्स की परीक्षा होगी। अब मैं दूसरा विज्ञापन दिखाता हूँ आपको, उसमें भी कुछ पद निकाले गए हैं। दूसरा ये वाला विज्ञापन है, ये भी आयोग की वेबसाइट पे आप देख सकते हैं। इसमें क्या लिखा गया है कि सम, उत्तराखंड समूह गो की सीधी भर्ती के अंतर्गत होम गार्ड्स एवं नागरिक सुरक्षा मुख्यालय उत्तराखंड के अंतर्गत हवलदार प्रशिक्षक के रिक्त पदों पर चयन हेतु विज्ञापन जारी किया गया है। ऑनलाइन आवेदन 26 मार्च से किया जा सकता है और लास्ट डेट है आवेदन करने की 15 अप्रैल। ठीक है, अब देखते हैं इसमें डिटेल्स की कुल मिला के इसमें 24 पोस्ट हैं, 24 पदों के लिए विज्ञापन निकाल रखा है। क्या है इसमें आप देखेंगे कि कुल 24 पदों के लिए है। एससी के लिए दो हैं, एसटी के लिए रिजर्व कोई पद नहीं है, ओबीसी के लिए पाँच हैं, डब्ल्यूएस के लिए दो हैं, जनरल के लिए पंद्रह पद, टोटल मिला के चौबीस पद। लेवल टू की जॉब है और आयु सीमा अठारह से पैंतीस वर्ष है। योग्यता क्या है तो किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या संस्थान से इंटरमीडिएट यानी बारहवीं पास होना चाहिए। ठीक है, बारहवीं पास इसके लिए आवेदन योग्यता रखी गई है। अब बात करते हैं इसके लिए जो, क्योंकि ये होम गार्ड्स की भर्तियाँ हैं होमगार्ड, उसमें तो इसमें आपका फिजिकल भी लिया जाएगा और फिजिकल जो है पुरुष के लिए हाइट जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, महिला के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर। पर्वतीय क्षेत्र के जो निवासी हैं जिनके पास पर्वतीय क्षेत्र प्रमाण पत्र होता है उनके लिए हाइट में छूट मिलती है और रिस्पेक्टिव कैटेगरी में आपको भी छूट मिलती है। तो ये हाइट आप फिजिकल का देख सकते हैं। लिखित परीक्षा के लिए क्या पैटर्न है तो दो घंटे की लिखित परीक्षा होगी, सौ अंकों की परीक्षा होगी ये। और इसमें जो है जनरल जो सिलेबस होता है आयोग का उसी के अनुसार इसमें प्रश्न होंगे। प्रश्न जो सिलेबस है अभी हम नीचे देखेंगे मोटा माटी, वहाँ पे आप समझ लेना। इसके बाद बात करते हैं आवेदन शुल्क की। तो आवेदन शुल्क सभी के लिए जो जनरल होता है, जन, जनरल कैटेगरी के लिए ओबीसी के लिए three hundred, S C S T और ई डब्ल्यू एस के लिए वन फिफ्टी रुपीज़, दिव्यांग के लिए वन फिफ्टी रुपीज़ और जो अनाथ बच्चे हैं, उत्तराखंड के अनाथ बच्चे हैं, उनके कुछ भी आवेदन शुल्क नहीं है। अब बात करते हैं जो सिलेबस है, सिलेबस को आप मोटा माटी यहाँ पे देखेंगे तो ये सिलेबस है जो जनरल सिलेबस होता है। सामान्य हिंदी आएगा इसमें बीस नंबर का, बीस मार्क्स का। इसके बाद सामान्य बुद्धि परीक्षण मानसिक योग्यता यानी रीजनिंग भी इसमें पूछी जाएगी। फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर का भी सिलेबस दिया गया है और जनरल जीएस का भी सिलेबस इसमें जो है दिया गया है। जनरल स्टडी जो होता है, जीके, उत्तराखंड का इतिहास, उत्तराखंड और पूरे विश्व का, उसमें सभी में ज्योग्राफी सभी कुछ इसमें दिया गया है। तो ये आपको पढ़ना है और परीक्षा को जो है पास करना है। Thank you so much, God bless you.